नमस्कार दोस्तों, welcome back to daily dose of Indian football guys on Curious Harry. तो बात करते हैं कल खेला गया दूसरा semifinal between Hyderabad FC versus ATK Mohun Bagan कि जहां पे isl की दो सबसे स्ट्रॉन्ग डिफेंसिव साइड ने अपना मतलब डिफेंसिव एट्रीब्यूट्स कल दिखाए कि क्यों वो सबसे स्ट्रॉन्ग रही है इस सीजन, और स्कोर लाइन भी ये प्रूव करती है गाइस। एंड मैच की शुरुआत काफी इंटरेस्टिंग तरीके से होती है। हैदराबाद ने काफी स्टार्टिंग में आप देखिए कंपेरेटिवली काफी ज्यादा अटैक बनाए और सबसे बढ़िया अटैक I think अगर फर्स्ट हाफ में आप देखिए हैदराबाद का तो वो चीएनजी वाला वो आप देखिए कि जो हेडर था और विशाल कैथ का भाई बेहतरीन सेव था वो। एंड उसके अलावा एक I think प्रीतम कोटाल ने एक शॉट ब्लॉक किया था बोरहा हरे का, हरेरा का, वो भी एक बढ़िया शॉट था। लेकिन फर्स्ट हाफ में आप कंपेरेटिवली भाई ATK Mohun Bagan थोड़ा सा उनकी जो डिफेंस है वो आउट ऑफ पोजीशन या फिर स्पेसिस ज्यादा दे रही थी कि जहां पे मतलब आप देखिए हैदराबाद के फॉरवर्ड्स आप, आप, आप बोल सकते हैं कि बॉक्स के अराउंड और बॉक्स में थोड़ी सी स्पेसेस फाइंड कर रहे थे और शॉट ले रहे थे। लेकिन ATK Mohun Bagan के लिए अच्छा हुआ कि या तो शॉट इंटरसेप्टर, इंटरसेप्ट हो जा रहा, आ रहा था या तो आप बोल रहे कि शॉट ब्लॉक हो रहा था, तो वो एक काफी बढ़िया रहा। नहीं तो भाई इजीली हैदराबाद हमें फर्स्ट हाफ में स्कोर करती हुई दिखेगी। और अगर ATK Mohun Bagan के लिए देखें तो फर्स्ट हाफ में भाई जो वो प्रीतम कोटाल वाला चांस था वो I think पूरे मैच का मेरे हिसाब से सबसे बढ़िया चांस था। और कैसे वो मतलब I think unlucky मानूंगा मैं ATK Mohun Bagan को कि भाई वो कैसे पोस्ट पे हिट कर गया भाई, वहां से तो भाई आपका कोई भी बॉडी का पार्ट भी लग जाता तब भी चली जाती है बॉल, लेकिन कैसे वो पोस्ट पे हिट कर गया and very very unlucky for ATK Mohun Bagan. और सेकंड हाफ की शुरुआत थोड़ी सी डिफरेंट होती है और ATK Mohun Bagan जो फर्स्ट हाफ में जो मैंने बोला कि स्पेसिस दे रही थी वो गलती उन्होंने सेकंड हाफ में नहीं की आप देखिए। और काफी एक पोजिशनिंग और स्ट्रक्चर वाइज काफी सॉलिड आप देखिए कि Damjanovic and Pritam Kotal and Subhasish Bose and Ashish Rai दिखे। और सेकंड हाफ में आप देखिए इतने ज्यादा चांसेस हैदराबाद को नहीं मिले, क्लोज चांसेस जो आप मान ले कि क्लोज चांसेस, हाफ चांसेस तो डेफिनेटली दोनों ही टीमों को मिल रहे थे। लेकिन सेकंड हाफ में जो मोहम्मद यासिर वाला वो पोस्ट पे हिट किया आउटसाइड बॉक्स से उसने शॉट लिया था, क्या खतरनाक शॉट था। एंड अगर वो चला जाता तो भाई one of the best goal of, of this season हो जाता भाई। जिस तरह से बंदे ने शॉट लिया था I think outside box से बेहतरीन शॉट था, लेकिन वो पोस्ट पे हिट कर गया। और सेकंड हाफ में अगर हम ATK Mohun Bagan को देखें तो मनवीर सिंह का जो चांस था I think वो भी काफी तगड़ा चांस था, लेकिन गुरमीत सिंह जो हैदराबाद के भी कीपर है जिन्होंने इस मैच में सेवन शॉट को सेवन ब्लॉक किया, I think he has been absolutely brilliant. तो मनवीर सिंह ने वो बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस की। तो आप देखिए दोनों ही टीमों, टीमों को चांसेस ज्यादा मिले, लेकिन सिक्सटी मिनट तक गेम, गेम का टेम्पो अगर आप देखिए तो वो हाई था। उसके बाद थोड़े से आप बोले कि दोनों ही टीम के टायर्ड लेग्स दिखे, दोनों टीमों ने सब्स्टिट्यूशन भी किए, इधर ओगबेचे और वो सारे प्लेयर भी आए। लेकिन आप, आप उसके बाद देखिए कि उतना ज्यादा गेम जो लास्ट क्वार्टर होता है थर्टी मिनट का, उसमें उतना ज्यादा गेम मूविंग दिखा नहीं टू बी ऑनेस्ट, और थोड़ा सा गेम स्लो हो गया था और चांसेस भी कंपेरेटिव जैसे मैंने बोला है कि मनवीर सिंह वाला ही दिखा, उसके अलावा कोई चांस नहीं दिखा। तो स्कोर नील नील रहा और I think advantage to ATK Mohun Bagan रहेगा मेरे हिसाब से सेकंड लेग जब खेला जाएगा कोलकाता में। I think great advantage nil nil की स्कोर लाइन है, लेकिन वहां पे भी I don't think so it's easy, क्योंकि हैदराबाद के पास भी भाई आप देखिए कि काफी बढ़िया प्लेयर है। एंड uh, इस मैच में भाई दोनों ही टीम के प्लेयरों ने I think overall बढ़िया परफॉर्मेंस दी है। uh, एक दो प्लेयर का आप बोल सकते हैं कि ऊपर नीचे रहा है, लेकिन बेहतरीन हमें एक, एक सेमीफाइनल का लेग ओवरऑल देखने को मिला है। No doubt score nil nil था, लेकिन दोनों ही टीमों ने इनफ चांसेस बनाए। Moving on to the next news guys, हम बात करते हैं गाइस अब uh, दूसरी जो हमारी वुमेन्स टीम है उन्होंने यहाँ पे एशिया अंडर ट्वेंटी में गाइस फिर से एक धमाकेदार विक्ट्री हासिल कर ली है। सिक्स विन, सिक्स नील से इंडोनेशिया को हरा दिया है और अब एक मैच बचता है इस ग्रुप में वियतनाम के सामने। एंड I think Vietnam के सामने भी I think we are favourites now, no doubt वो भी एक अच्छा परफॉर्मेंस दे के आ रही है, लेकिन I still think कि we have a chance for qualification. और अगर यहाँ पे हम हरा देते हैं तो हम जो सभी ग्रुप से टॉप टीमें क्वालिफाई करेंगे और उसके बीच में फिर वो होगा। तो let's hope कि वियतनाम के सामने हम अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएं। Moving on to the another news is about guys Vinay Menon. जी हाँ गाइज, एक वेलनेस कोच है जिन्होंने फॉर्मरली चेल्सी के साथ काम किया हुआ है, चेल्सी की 2012 विनिंग चैंपियन साइड के साथ, और टू, ये जो लास्ट में जो चैंपियंस लीग जीती थी 2019 वाली, उसमें, उसमें भी उन्होंने काम किया हुआ है। तो और उसके साथ ये जो अभी वर्ल्ड कप फिनिश हुआ है, फीफा वर्ल्ड कप, उसमें भी उन्होंने बेल्जियम नेशनल टीम के साथ एज ए वेलनेस कोच काम किया हुआ है। तो वो अभी इंडियन AIFF ने अनाउंसमेंट किया है कि वो अभी इंडियन टीम के साथ जुड़ रहे हैं। तो I think और पार्टनरशिप होगी AIFF के साथ, Indian football के साथ, और जो ग्लोबल फुटबॉल में वो लोग क्या बोलते हैं कि Indian football को फैसिलिटेट करने की काम कर, काम करेंगे विनय मेनन। तो एक बढ़िया बात हमारे लिए है कि हमारे इंडियन ओरिजिन ही इतने बड़े क्लबों में वर्क कर चुके हैं और वो इंडिया के साथ जुड़ रहे हैं Indian football को अच्छा करने के लिए और इम्प्रूव करने के लिए। तो AIFF की ओर से ये पॉजिटिव स्टेप मेरे हिसाब से, वेलनेस कोच है तो प्लेयरों के माइंड सेट क्या होने चाहिए बड़े मैचेस में, वो रिकवरी और वो सारी, क्योंकि वो अब देखिए मॉडर्न फुटबॉल में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बन चुकी है। तो let's hope कि विनय मेनन ने जो काम चेल्सी में या फिर बेल्जियम नेशनल टीम में किया है वो यहाँ पे रिपीट करें। और उसके अलावा एक और न्यूज़ निकल कर आ रही है Indian football के रिगार्डिंग इस the Syed Pasha के बारे में कि जो फॉर्मर असिस्टेंट कोच रहे चेन्नई चेन्नई एफसी के, और अभी अभी वहाँ से वो वहाँ पे अपनी जॉब छोड़ी है और वो अब Indian football में एज ए टेक्निकल डायरेक्टर जुड़ने जा रहे हैं। उनका क्लियरेंस अभी, क्योंकि वो फॉर्मर अभी भी एम्प्लॉयर है ऑफ the Indian में, तो अगर वहां से क्लियरेंस आ जाती है तो फॉर्मर इंडियन इंटरनेशनल और सात आठ सालों से आप देखिए कि चेन्नई एफसी के असिस्टेंट कोच भी रहे हैं, तो वो अब इंडियन टीम में एज ए टेक्निकल डायरेक्टर जो हमारी सीनियर टीम है उसके साथ जुड़ने जा रहे हैं। तो ये दो तीन अपॉइंटमेंट इंडियन टीम्स में भी हुई है। एक तो ये विनय मेनन की और दूसरे ये हमारे सैयद पाशा सर की। तो let's hope कि दोनों के आने से एक इंडियन फिल्म में जो हमें चाहिए right people in the setup, तो वो वाला सीन यहाँ पे बनता है। तो let's hope कि कुछ पॉजिटिव चेंजेस यहाँ पे भी देखने को मिले। तो ये थी गाइज आज की Indian football के रिगार्डिंग न्यूज। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। Please guys don't forget to like share subscribe Curious Harry. इसी तरह से Indian football को सपोर्ट करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।